नमस्कार, जैश्री कृष्णा, मैं राकेश चिवानी अस्टो चैनल में आपका बहुत स्वागत करता हूँ, और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि कुछ विशेश नियम मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, पार्ट वन में मैंने कुछ नियम बताए थे, ये उसका पन में रिस्ट्राइब किये थे, उनका बंडन किया था, शास्त्रों में जो पांश लोग दिये वे हैं, उन्स लोग के अधार पे कुण्डली विशेशन करने के क्या नियम हैं, वो शलोग मैंने आपको बताए थे, आज उनसे आगे शलोग में आपको बताऊंगा, और जो स्वामी यदि लगन से छटे आटवे बार्वे भाव में बैटा हो, तो उस बाव को बिगाड़ा, यानि आपको वगर पांशे भाव का विचार करना हो, छटे भाव का विचार करना हो, या तीसरे भाव का विचार करना हो, तो जिस भी भाव का स्वामी छटे आटवे बार आज इससे आगे काश लोग हम दोग देखते हैं उसमें क्या चीज वह कहता है कि भावा धीशे चे भावे सती बल रहीते चे ग्रहे कार का खे पापांत स्थते चे पापा रिभी रिपी समेते क्षिती नान्य खेटे यानि ये कहना चाता है कि किस भाव के जो फल है या उस भाव सम्मंदी दुख है वो कपराप होते हैं कोई भी भाव के दुख सप्राप्त होते हैं भाव की हानी कब होती है भाव के अच्छे फ़ल हमें कब नहीं मिलते इसके बारे में बताया गया है भाव के अच्छे फ़ल नहीं मिलने के बारे ये भाव की हानी के बारे बोला है कि भाव भावेश और कारग ये निर्बल भाव भावेश और कारण देखे किसी भी कुल्डी को स्टड़ी करने के लिए तीन चीज़े बहुत ज़रूरी होती है किसी भी भाव को स्टड़ी करने के लिए भाव में कौन से ग्रह बैठे हैं शुब ग्रह बैठे यानि बैठे अशुब ग्रह बैठे हैं बाव प्रिकिन ग्राउं का प्रभाव है, बाव पाप कत्री में तो नहीं है, बाव शुब कत्री में है, बाव पाप मज्जे में तो नहीं है, ये सब चीजे बाव में देखते हैं, फिर हम चेक करते हैं कि भावेश, इसका बाव का स्वामी है, वो कहां गया है, केंदर तिको है तीसले बाव इस्तीर कारक मंगल है चौथे बाव का इस्तीर कारक चंद्रमा है वाउस वे अरे का उबारभे से शेनी तो यह इसॅ कारक होते हैं तो जैसे कोई भी भाव हमें डिस्कस करना होता है तो उस भाव के लिए पहले हम भाव देखेंगे कि भाव में कैसे ग्रह बैठे हैं शुप ग्रह बैठे हैं अशुप ग्रहों का प्रभाव है अगर अशुप ग्रहों का प्रभाव है तो शुपता हो जाएगी तो वो भाव का दिखार लिया फिर हम चले भावेश पर तो 33 परसंट तो हमने यहां दे थिया भाव में 33 परसंट अवारा भावेश आ गया कि भावेश कैसा है केंदर में है प्रिकोन में है लाब वाह है छे आट बारे में बैठा है स्यूपरू अगर वह भी निर्वल है वह भी छे आट बारे में छला गया तो भावेश भी निर्वल तो पापकत्री में होते हैं तो कारक के रिजल्ट्स को देने नहीं देते हैं तो अगर भाव भावेश्ट और भाव कारक तीनों निर्वल तो आपका उस भाव की हानी होगी उस भाव से सम्मंदित दुख बिलनी वो कैसे यदि भाव भावेश्ट और भाव कारक तीनों निर्वल हो गए तो हमें उस भाव की हानी होगी यह हम लोग कह रहे हैं उस भाव के सम्मंदि हमें दुख की प्राक्ति होगी अब जैसे एक्जाम्पिल इसमें दिया हुआ है कि हमें इस तरी का विचार करना है पत्नी का विचार करना है तो पत्नी का विचार करने के लिए हम क्या देखेंगे अगर सक्तम भाव देखेंग पौनोग में चे बैठ हुए रखर न सब्सक्राइघ हizzard शुक्र ने उस पोड़े आठवे बाव में बाप द्रह बैठे तो वह भी निर्बल हो गया तो जो पतनी वाला भाव है वह बहुत पुलीद हो आल्दो शास्त्रों में तो लिखा है कि ऐसे में पहली पतने की मिर्थियों होती है लेकिन आप यह मांझ सकते हैं कि विवाई जीवन सुखी नहीं रहता औ अगर इस तरह की स्थिती बन जाएं इसके बाद का श्लोक कहता है तक्त द्वाप्रा वही वहेश खरेद्रेश कौना पी दुर्बला भावार्य द्रस्टमा कामगा निज्दशायाम भावनाश प्रदा पापा भाव ग्रहात त्रिशत्रु भावगा केंद्र तिकोने हैं ये क्या कहते हैं ये कैते हैं वहाव नास करने वायगे थिंद्रे की चीजरा चार्टरे की चीजें चैवावानाश करती है किसी बाब का अभी बाब की हानी चल रही है पहरे तो बताया कि बाब की हानी कैसे होगी कि बाब बाबेश कारक निर्वन हो तो बाब की हानी होगी अब बता रहे हैं कि बाब की हानी और कैसे हो सकती है किसी बाब जैसे हम कोई भी भाब सोच रहे हैं हम पांच्वा भाब सोच हैं दूसरा चीज यह ए कि विचाफिये भाव से या निदि पांच्वे भावा से जो पांच्वा विचार कर रहे हैं उस भाव से अस्टम Rebecca स्वामी बीजी दुर्वeds से अस्टम भाव का स्वामी यदिदुर्वल है पाप ग्राउंग के मत्रेह हैं पाप Teats लिए तो क्या होगा और अगर वो दुर्बल है तो उसकी द्शा में उस भाव की हानि किस बात की हानि होगी जिस भाव से वह आठवे भारता स्वामिन है उसकी हानि है तो आपको ये लगाना है कि विचारनी भाव से, विचारनी भाव कौन सा हो गया, कोई भी भाव ले लिजी आप एक्जाम्पिल के लिए, से दूसरे भाव ले लिए, दूसरे भाव से अस्टम भाव का स्वामी, उसको आप पकड़िये, अगर वो पिडित है, दूसरे भाव स स्टमभाव का स्वामी यदी कुली देखें तो इसकी दिशा में दूसरे भाव संम्मंधी आपको अच्छे फल नहीं मिलेंगे बुड़े अश्प्पेल मिलेंगे जब भी उसकी दशा हाएगी तो उससे फ़ल अच्छे नहीं हुआ है किसी प्रकार दूसरा भावी अगर हम स्टड़ी कर रहे हैं तो दूसरे भाव से अस्टम भाव का स्वामी हमने देखा इसी प्रकार दूसरे भाव से 22 वे द्रेश्कौन का स्वामी है लिए थिए 22 वे द्रेश्कौन कैसे निकालते हैं यह तो आप लोगों को मारून होगा के डीठी चार्ट में जाएं तो दिरिश्टी चार्ट में जापर आप देखेंगे तो वहां पर 22 वे भाव में राशी होती है वो आपकी भाव 22 वे द्रेश्कौन कहलाती है और उसका तो ये भाव की हानी के बारे में लिखा हुआ है कि भाव की हानी कब होती है भाव पिड़ी थो भावेश पिड़ी थो कारक पिड़ी थो नंबर बन नंबर टू भाव से अस्टम भाव का स्वामी पिड़ी थो तो उसकी दशा में भाव से 22 द्रेश्वान का स्वामी पिड़ी मिलते रहें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन दूसरे भाव के यह विचारनिया भाव के जट आपको अच्छी नहीं मिलेंगे कैसे अगर विचारनिया भाव दूसरा है आपका तो दूसरे भाव से छटा भाव दूसरे भाव से सात्मा भाव दूसरे भाव से आठमा भाव देगे उससे कोई लिंक नहीं है लेकिन दूसरे भाव के पलूंप अच्छा नहीं देंगे क्योंकि ये दूसरे भाव से छटे, साथवे, आठवे हैं तो ये नियम भी आपने लगाना है एक नियम ये हाने के बारे मी बात कर रहे हैं कि आप भाव की हानी होती है तो शिर्ण नियम है बल्कुल विचार नियगा भाव से यदि पिसरे चटे ग्यारवे में पाप ड्रह बढ़े बटेंगें अब मादियार, यहां पर एक अच्छी चीज आई, अभी तक हम हाने की बात कर रहे थे, अब इसमें हम बता रहे हैं कि भाव की रधी कब हो, तो विचारनिय भाव से, विचारनिय भाव कौन सा आपका है, सपोस कीजिए आपका तीसरे भाव है, तीसरे भाव से तीसरे छटे ग्यारवे भाव में, अगर पाप रहे बैठे हैं, जिस भाव के रिजल्ट्स को आप जानना चाहते हैं, उस भाव से तीसरे छटे ग्यारवे भाव में, अगर पाप रहे बैठे हो, तो वो अपनी दशा में उस भाव की समरद्धी करेंगे, यह कितना सिंपल प्रिंस्पिल है और कितना अच्छा प्रिंस्पिल है जो हम लोग बिल्कुत ध्यान नहीं रखते हैं विचारनिय भाव से यदि तीसरे चटे ग्यार्वे भाव में पाप ग्रहे बैटे हो नंगल हो शनी हो सूर्य हो राहू हो तो वह अपनी दशा में विचारनिय भाव की प्रद्धी उस भाव की जिस भाव में बैठे हैं उस भाव की वो प्राब्लम कर रहे हो वो डिफरेंट चीज है जिस भाव में बैठे हैं उस भाव की वो प्राब्लम कर रहे हैं वो डिफरेंट है लेकिन जिस भाव से तीसरे हैं या जिस भाव से चटे हैं या जिस भाव से ग्यार्व वो अपनी दशा में चौथे भाग को बिगाड़ेंगे अगर आपको चौथे भाग का विचार करना है तो चौथे भाग के स्वामी के जो शत्रू है वो अपनी दशा अंतर दशा में चौथे भाग के हानी करेंगे Simple principle है. इसमें क्या है? जैसे अबो के इस कुंड़ी दिखाई हुई है. इस कुंड़ी में आपको लगन का विचार रबता है. तो पांसनमबर लगन है. पांसनमबर लगन का मालिक होता है, और दशा है, शनी की, शनी की दशा अंतरदशा है. को सूर्य का मित्र नहीं है शनी है सूर्य शनी का है इस कारण शरी कि दशा में शरीर में कस्थ हो सकता है और गुरू की दशा अजा आजाए चु गुरू सुर्य के अच्छा करेगा तो सूरिय वाला जो भाव है वो अच्छा हो जाएगा इदे के बहुत सिंपल प्रिंस्पिल्स है यह वाले जो आपको लगाने है अगर आपको कोई कहे कि शनी की दशा है तो शनी कहा के फल देगा तो आप कहेंगे शनी फल देगा शनी नवे भाव में बैठा वाय तो नवे भाव के फल देगा तो आपने यह लगा लिया और अधर 10 या 11 जान नंबर राशी है चटे साथ वे बाह में जो राशी है अगर वहाँ पर कोई ग्रहा देख रहा है तो उन भावो के फल भी जिन भावो का स्वामी है उन भाव के फल मी शनी देगा लेकिन साथ साथ शनी हैं उस बहाव से संबंदित कुछ परिशानी हो सकते शनी की दशा अंतरशा शनी हो सकता है कि आपको यही इसके अंदर लिखा हुआ है कि जिस बहाव विचार पजना वह उस बहाव के स्वाम हुं यह लिए विचार में विचार लिए भव को बिगाड़ेंगे और जो मित्र है उसको परदान करें लिए फिर यह श्जू का आता है यह श्लोक बहुत सिंपल है इसमें तो आप लोगों को बताया गया है कि देखे हावस्योद्यपे स्रितस्यकुशलम यदावपेन देया स्वामी तिस्टती संयूतो अपी कल येत द्वावजातम फलम ये क्या बोलते हैं दूस्थाने विप्रीत मेत दूतं भावेश्वरम दुर्बले ये क्या बोलते हैं ये बोलते हैं कि जिस भाव में लगनेश बैठा हो उस भाव की समर्धि होती है और भाव में भी जाए उस भाव की सम्रद्धी होती है और लगनेश जिस भाव के स्वामी के साथ बैठा हो लगनेश जिस भाव के स्वामी के साथ बैठा हो जिस भी ग्रह के साथ बैठा हो और वो ग्रह जिन भावो का स्वामी हो तो उस भाव की ब्रत्धी बैठा हो तो उस अब यदि किसी भाव का स्वामी मालय कोई भाव है आपका च्फूदा वह दीसरा वाव है तो क्या होता है कि यह इस स्लोप में इपटाने की इस की है कि किसी भाव का सוםी चटे आठवे बादे में जयाए तो फ़ल अच्छा नहीं हो और वहा जाकर वह और रमिर्बल हो जाया यानि किसी भाव का स्वामी चटे आठवे hanas तो गया लेकिन साथ में वहां जाके वह और फिडित हो गया शत्रु ग्रहों से द्रस्थ हो गया शत्रु ग्रहों के साथ हो गया तो उस case में तो फल और बिगड़ जाएंगे उसके और अनिश्फल कर देगा लेकिन अगर वहां जाके वो मजभूत हो गया या अपनी ही राशी में चला गया अपनी उच्छे राशी में चला गया गया चटे आटवे बावल में लेकिन गया आपनी स्वेर राशी में उच्छ पिष्राशी में। तो उत्सम खरफ़ाच्व नहीं करेंगे। यह त्जभात सिंपल फिंसमीं किसी भाव का स्वामी एक तो यह ध्यान रखना है कि और यदी वो च्टे आठे बार बार बागे राशी राशी का हो जाए या स्वेर राशी का हो जाए या वर नहीं करेगा तो आशा करता हूं आप यहा अलग से नियम बता हूंगा आपको समझ माय होंगे और लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेर कीजिएगा, इन सब चीजें को विल्कुल ऑथन्टिकेटिटेड है और हम लोग बैस स्टार्ट करने जा रहे हैं, कोई इंट्रेस्टेड हो, तो यह गए नंबर के पोन भी कर सकता है, बजयशेầी हैं, हन्यशे रहे हैं, अविल्काऊार इसक्राइब होज आपकेशी हैं, लकुल को जापकें कीजिए ऑशमा ए start-षटे काार ल सकता ही है край, on भाहे है है, कर совकाई के और सकता है किजिए रही है है